नदी के पीछे क्या है कारण कि नदी के पीछे क्या विकास हुआ है हमारी सभ्यता को तो हम बता दें कि मिट्टी में चार चीज़ों से चार चीज़ मान के चल सकते हैं। हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, मीथेन हो गया। और इन चीज़ों को मिलाने के लिए टेम्परेचर के साथ साथ पानी की ज़रूरत होती है। अगर हम इन चीज़ों को आपस में मिला देते हैं तो न्यूक्लिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। और न्यूक्लिक एसिड का फॉर्मेशन का मतलब हो गया कि एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन, साइटोसिन अर्थात डीएनए का फॉर्मेशन हो सकता है। अगर डीएनए बन जाएँगे तो जीव बन जाएँगे। इसलिए पुरानी जितनी भी सभ्यता रही है उसमें आ, कहीं ना कहीं से आ, नदी के किनारे किसी भी जीव का निर्माण संभव हो सका है। इसके पीछे कारण क्या है कि पानी एक सबसे बड़ा सॉल्वेंट है और वह किसी भी सॉल्यूट को आसानी से घुला देता है, जिससे जिससे बारिश होने के बाद अक्सर देखा जाता है कि मान लीजिए मछलियाँ या छोटी छोटी कीड़ा मकोड़े का फॉर्मेशन हो जाता है। इसलिए हो जाता है क्योंकि नमी किसी भी चीज़ के लिए ज़रूरी है और इन चीज़ों को मिलाने के लिए नमी की ज़रूरत होती है। तो अगर हम इन चीज़ों को आपस में मिला देंगे तो जीव का निर्माण हो सकता है। इसलिए जितनी भी सभ्यता, जितने भी देश बने हैं, चाहे वो भारत हो, चाहे वो नील नदी के निकट बसा हुआ पाकिस्तान हो, या कोई भी ऐसी सब, किसी भी क्षेत्र का सभ्यता का विकास नदी से हुआ है। नदी जीवों के निर्माण में संभव है और जितने भी जीव जंतु पृथ्वी पे आए हैं, चाहे वो Porifera, Coelenterates, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, इन सबों के विकास में हम या हम लोग मैमल्स, पानी में रहने वाले एक्वेटिक या या एम्फीबियंस दोनों जगह रहने वाले या बर्ड्स, इस सबों के निर्माण में कहीं ना कहीं से जल का जल का ज़रूरत है। जल के अलावे मिट्टी में पाए जाने वाले वो सारे चीज़ें जो आपस में मिलकर इन चीज़ों का निर्माण करता है, तो कहीं ना कहीं से हम कह सकते हैं कि न जल और कण मतलब अणु परमाणु या मिट्टी में पाए जाने वाले मॉलिक्यूल्स की बहुत बड़ी ज़रूरत होती है जो जीवों के निर्माण में सक्षम होते हैं। साथ ही साथ सूर्य से आने वाला टेम्परेचर और भी कई सारी चीज़ें हैं जो जीव को निर्माण करने में सक्षम हो पाता है। तो बारिश के टाइम में लोग ये कहते हैं कि ऊपर से बारिश हुआ है, ऊपर से मछली गिरे, ऊपर से ऊपर से सांप आया है, ऊपर से मेढक आया है। तो ये धारणाएँ गलत है। ये धारणा ये है कि पानी किसी भी चीज़ को मिलाकर आपस में जीव बना सकते हैं। कोई भी जीव किसी भी जगह आता नहीं, जैसे सर में जू का आना कहीं से आता नहीं है, उसके अंदर ही उसके फॉर्मेशन होते हैं। उसी तरह से जल में मछलियों का बनना, मेढकों का बनना, सांपों का बनना, ये सारे इस पृथ्वी का एक घटनाक्रम है और इसी घटनाक्रम में इसका निर्माण होता है। मच्छरों का बनना, तो ये घटनाक्रम होता कैसे? बारिश का आना भी एक घटनाक्रम है, ठंडा का बढ़ना, गर्मी का बढ़ना, ठीक है। इसके अलावा जो भी चीज़ें घटना पृथ्वी पर घटित होती है वो जीव के निर्माण के लिए सक्षम होते हैं या जीव के विलुप्तता के लिए सक्षम होते हैं। जैसे भूकंप का आना, ज्वालामुखी विस्फोट होना, सुनामी का आना, ये सारी एक घटनाक्रम है और इस घटनाक्रम में कुछ जीवें एग्जिस्ट होती है और कुछ जीवों का फॉर्मेशन भी होता है, ठीक है। थ्योरी एडेप्टेशन, एडेप्टेशन थ्योरी यही कहता है, डार्विन ने यही कहा था या लेमार्क ने यही कहा था कि जीवों का निर्माण में कुछ न कुछ परिवर्तन आते रहना चाहिए और साथ ही साथ पुराने जीवों का जाना भी जरूरी है। तो पुराने जीव अगर नहीं जाएंगे तो नए जीव का फॉर्मेशन भी नहीं होगा और नए जीव आएंगे तो उसको अनुकूलन बनाने के लिए समय समय पर जिस तरह से छात्रों को टेस्ट लिया जाता है उसी तरह से इन्वायरमेंट भी इस पृथ्वी पर पाए जाने वाले जीवों को लगातार टेस्ट लेते रहती है, जांच परख करती रहती है, ताकि आप इस पृथ्वी पर रख रहने के लिए सक्षम है कि नहीं, आपके अंदर अनुकूलता है कि नहीं, आप एडेप्ट हो पाते हैं कि नहीं। इसलिए इन्वायरमेंट भी समय समय पर पूरे जीवन अवधि में लगातार टेस्ट लेकर आपको यह सूचित करती है कि आप इस पृथ्वी के लायक है कि नहीं, आप सक्षम है कि नहीं, और आपको तैयार करती रहती है कि जिस तरह से मौसम बदल रहे हैं आप भी बदलिए, नहीं तो आप पृथ्वी से विलुप्त हो जाएंगे। यह एक अपने आप में एक थ्योरी है और पृथ्वी पर पाए जाने वाले जितने भी जीव हैं अगर वह पृथ्वी पर मौजूद है तो कहीं ना कहीं से उस थ्योरी या उस कंसेप्ट में पास है, इसलिए वो पृथ्वी पर विद्यमान है। Thank you. इस तरह के अपडेट्स, इस तरह की सूचनाएं आप तक कहीं ना कहीं से बेहतर साबित होगी, क्योंकि ये ये हमारा एक अनुभव है और इसी अनुभव के सहारे आपको हम बताने की कोशिश करते हैं। Thank you.